हेलो फ्रेंड्स, मैं कीर्ति अपने channel gardening with Kirti verma में आप लोग का हार्दिक स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, जो सामने आप खूबसूरत से छोटे छोटे फ्लावर्स देख रहे हैं, ये Baby sun rose के फ्लावर्स हैं फ्रेंड्स, और बहुत ही खूबसूरत लगते हैं। बिल्कुल छोटे छोटे गुलाब की तरह ये दिखते हैं और ये hanging basket के बहुत ही खूबसूरत फ्लावरिंग succulent plant है फ्रेंड्स। अगर इसमें फ्लावर्स नहीं भी खिलते हैं तो इसके लीव्स देखिए कितने खूबसूरत, बिल्कुल ग्रीन कलर के बहुत ही प्यारे लगते हैं इसके लीव्स फ्रेंड्स। तो यह summer सीज़न का बहुत ही खूबसूरत प्लांट है फ्रेंड्स, और hanging basket में नीचे लटकते हुए काफ़ी खूबसूरत लगता है। अगर आपके पास ज़मीन है तो इसे ग्राउंड कवरिंग में भी लगा सकते हैं फ्रेंड्स, और पूरे ग्राउंड पर यह फैल जाते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, आज इसी के बारे में कुछ हम लोग बातें करते हैं कि यह कितना आसानी से इसे आप इसे ग्रो कर सकते हैं और कौन-कौन से फर्टिलाइज़र आप इसे दे सकते हैं इस वक्त। हर flowering plant की तरह इसे भी वेल ड्रेन हमें मिट्टी देना पड़ता है फ्रेंड्स। अगर आप गमले में लगा के रखते हैं तब तो आप एक हिस्सा मिट्टी, एक हिस्सा गोबर की खाद या वर्मी कंपोस्ट और एक हिस्सा सैंड में लगा के रखिए तो काफ़ी अच्छी तरह से इसमें फ्लावरिंग होगी। लेकिन अगर hanging basket में लगाना है तो मिट्टी को थोड़ा हल्का ही रखना पड़ेगा फ्रेंड्स। तो इस स्थिति में आप बराबर हिस्से में मिट्टी, कंपोस्ट, कंपोस्ट में अगर आप लीफ कंपोस्ट ले तो ज़्यादा अच्छा होगा, और कोकोपीट तीनों को मिला के थोड़ी सी एक मुट्ठी नीम खली मिला के इसमें लगाइए तो ये बहुत अच्छी तरह से ग्रो करता है। और जाड़े के समय इसका डोरमेंसी पीरियड रहता है, बिल्कुल ये सूख जाता है फ्रेंड्स। इसके स्टेम बिल्कुल लकड़ी की तरह दिखते हैं, लेकिन फिर भी इसमें छोटी-छोटी पत्तियां बनी रहती है। और जैसे ही फरवरी आता है वैसे नया इसमें ग्रोथ शुरू होता है, नए नए लीव्स निकलते हैं और ये अप्रैल से लेके फ्लावरिंग शुरू कर देते हैं फ्रेंड्स। तो ये एक succulent है। तो इसके succulent में क्या होता है ना, लीव्स में ही पानी जमा रहता है। तो लीव्स में जो पानी जमा रहता है फ्रेंड्स, तो जब भी इसकी ज़रूरत होती है तो अपना ये रिक्वायरमेंट पूरा कर लेता है। तो इसे बहुत ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं होती है। इसे ओवर वाटरिंग मत कीजिए, क्योंकि ये कम पानी से तो बच जाएगा, लेकिन ओवर वाटरिंग करने से ये पत्तियां इसकी गलने लगती हैं। तो इस बात का आपको ध्यान रखना पड़ेगा Baby sun rose के लिए फ्रेंड्स। और देखिए मैंने hanging basket में लगाया है इसे, बहुत ही खूबसूरत लग रहा है फ्रेंड्स। आज मौसम देखिए मेरे यहाँ बादल बादल हुआ है, दो दिन पहले काफ़ी बारिश हुई थी फ्रेंड्स। तो अभी मैंने पानी इसे नहीं डाला है। अब दो दिन के बाद जब इसकी ऊपर मिट्टी सूख जाएगी, ऊपरी मिट्टी, तब इसमें मैं पानी डालूंगी। तो इस बात का ध्यान रखना पड़ेगा क्योंकि ये succulent है फ्रेंड्स। और देखिए इसके छोटे-छोटे फ्लावर्स बहुत ही खूबसूरत लगते हैं। जब मई का जब आएगा मिडिल तो पूरा गमला मेरा फ्लावर से भर जाता है। पूरे ग्रीन पत्तियों के बीच छोटे-छोटे मैजेंटा कलर के फ्लावर्स बहुत ही खूबसूरत लगते हैं फ्रेंड्स। और ये छोटे से छोटे कटिंग से भी आसानी से ग्रो हो जाते हैं।
और फर्टिलाइज़र आप इसे फरवरी के मंथ में दे दीजिए, वर्मी कंपोस्ट या गोबर की खाद। उसके बाद इसे कोई खाद की ज़रूरत नहीं होती है। अगर आप लिक्विड फर्टिलाइज़र देना चाहते हैं तो चाय की पत्ती को भिगो दीजिए एक दिन के लिए, दो चम्मच यूज़ किया हुआ चाय की पत्ती को भिगो दीजिए और फिर नेक्स्ट दिन उसे उतने पानी मिलाकर इसमें दे दीजिए। नहीं तो वर्मी कंपोस्ट को दो दिन तक पानी में भिगोइए और थोड़ी सी उसमें नीम खली भी डाल दीजिए फ्रेंड्स, और इसे छान के दो दिन के बाद छान लीजिए, फिर उसमें उतना ही पानी मिलाकर इसे दीजिए तो बहुत अच्छी तरह से इसमें ग्रोथ होती रहती है। और ये बहुत ही आसानी से कटिंग से चलने वाला succulent plant है फ्रेंड्स, कहीं भी इसे ग्रो किया जा सकता है। तो हमारे यहाँ लेकिन यह मिलता नहीं है जल्दी फ्रेंड्स, बहुत मुश्किल से मिलता है। लेकिन मई के मंथ में क्या होता है ना, कभी-कभी नर्सरी पर आ जाता है। तो बहुत पहले मैंने इसे लाया था, लेकिन क्या हुआ कि ओवर वाटरिंग चलते ख़राब हो गया। थोड़ी सी छोटी सी कटिंग बची हुई थी, उसमें स्टेम बचा हुआ था फ्रेंड्स, उसे मैं कटिंग के लिए ले ली, तभी से ये मेरा पूरा फैल गया और बहुत सारे बास्केट मैंने इसे तैयार किए कर लिए। इस तरह टिप की कटिंग को आप लगाना होगा तो आपका जो है कटिंग चल जाएगा फ्रेंड्स। और इसे कम से कम चार से पाँच घंटे की सनलाइट देनी होगी, तभी फ्लावरिंग होगी, नहीं तो नहीं होगी फ्रेंड्स। तो देखिए इस तरह मेरा कटिंग से तैयार किया ये प्लांट है। देखिए इसका कितना अच्छा ग्रोथ है, कितना इसके लीव्स जो हैं वो हेल्दी हैं। देखिए कटिंग से मैंने तैयार किया था, इसे फरवरी मंथ में मैंने लगाया था। अब थोड़े दिन के बाद ये पूरा मेरा गमला भर लेगा और अच्छी तरह से फ्लावरिंग करेगा। एक और hanging basket देखिए इधर भी है फ्रेंड्स, इसमें भी काफ़ी अच्छी तरह से ग्रोथ हुई है। यह भी मैंने कटिंग से ही लगाया था। hanging basket का बहुत ही खूबसूरत प्लांट है फ्रेंड्स, हर कोई को लगाना चाहिए। तो देखिए एक और बास्केट मैंने तैयार किया है, इसमें कॉस्मोस उगा है। अब इस सभी को मैं सेपरेट कर दूंगी, नहीं तो इसका ग्रोथ रुक जाएगा फ्रेंड्स। फ्रेंड्स इसे हमेशा चार से पाँच घंटे की धूप दीजिए, बाकी दिन ब्राइट लाइट भी मिलेगा तो ये आसानी से ग्रो करेगा और फ्लावरिंग भी करेगा। अगर आप इसे बिल्कुल छाया में रख देते हैं शेडी प्लेस पर तो बिल्कुल फ्लावरिंग नहीं करेगा। लीव्स तो बहुत खूबसूरत आएंगे फ्रेंड्स, लेकिन फ्लावरिंग नहीं होगी, इस बात का आपको ध्यान रखना होगा। और देखिए ये मिट्टी मेरी गीली है तो अभी मैं पानी नहीं डालूंगी, कम से कम एक या दो दिन इसका वेट करूंगी सूखने का, तभी पानी डालूंगी फ्रेंड्स। फ्रेंड्स कभी-कभी इसमें मिली बग्स लग जाते हैं तो हर पंद्रह दिन पर आप नीम ऑयल का स्प्रे करते रहिए तो इसमें कभी भी मिली बग्स नहीं लगेंगे। इस बात का हमेशा आप ध्यान रखिए फ्रेंड्स। सनलाइट, इसकी मिट्टी, पानी का रिक्वायरमेंट सब अच्छी तरह से पूरा कीजिए तो ये खूब अच्छी तरह से फ्लावरिंग करेगा फ्रेंड्स। और मैं केमिकल का कभी इस्तेमाल नहीं करती हूँ फ्रेंड्स।
तो हमारे यहाँ बहुत बरसात हुई थी दो दिन पहले, तो देखिए लिप्स कोई कोई पीली पड़ गई हैं ज़्यादा पानी के चलते। तो इस बात का हमेशा ध्यान रखना है फ्रेंड्स, इसे पानी से ओवर वाटरिंग से बचाना है फ्रेंड्स। और ये ज़्यादातर इस मेजेंटा कलर में और रेड कलर में आते हैं, लेकिन पीले कलर के भी आते हैं, लेकिन मैंने अभी तक पीले कलर का नहीं देखा फ्रेंड्स। ज़्यादातर मेजेंटा कलर के ही नर्सरी में अवेलेबल होते हैं फ्रेंड्स। तो चलिए फ्रेंड्स, बस आज के लिए इतना ही। फिर नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ। अगर मेरा यह वीडियो आप लोग को पसंद आया होगा, मेरा बेबी सनरोज़ का hanging basket आप लोग को पसंद आया होगा फ्रेंड्स, और उसके बारे में इंफॉर्मेशन पसंद आई होगी, तो मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिएगा फ्रेंड्स। साथ में बेल आइकन भी दबाइएगा ताकि मेरे नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोग को मिलता रहे। Bye friends, take care, happy gardening.